पंजाब की संगरूर से संसत गुलमीत है हमारे साथ बाचित करने के लिए मुझूद हैं सर किस तरीके से देखते हैं आज संसत की पटल पे राहूल गांदी ने जमकर बोला और काफी सरहाना भी हुई वहीं सत्ता पक्ष उनको घेरते वे भी नजर आया किस तरीके से देखते देखिये बता और लीडर अपोजिशन राहूल गांदी ने जडियां अपने गल्ला ने जडियां रखिया ने सारे मुद्धे ओधे च जडिय उन्हाना ने कवर जडिय आया ओहो कीते ने ते मैं समयदा के ओधे विच कई जगा ते आज देश ते जडिय ग्रह मंत्री सीगे उन्हाना नूँ स्पीकर सावनू एक तरीके नल डिक्टेट कर देवी जडिया नजर है ओहाई जडिय बीजेपी हाउस दी गरीमा दी मर्यादा दी जडिय गल है वो द्वारा द्वारा कर दी रहन दी है अज जो ओही मर्यादा जडिय है मैंनू पोल दे जडिय है उथे नजर जडिय है ओहाई सो मैं सामझ दा क्योंके स्ट्राउंग ओपोजिशन इस देश नू जडिय हो मिली है ते लोकां देवी हित चाय है देश देवी हित चाय होन बीजेपी पहला दी तरह जमें आज जडिय तिन कनूना पासकार लगे सारे जडिय मेंबरी सस्पेंड जडिया करते सी गे स्ट्राउंग ओपोजिशन नाल लोग तंतर भी मजबूत रहूगा देश दा सब्दान भी मजबूत रहूगा ते लोकां देवी ते जड़े फैसले होन गे एक सवाल ये कि जिस तरीके से कई मुद्दे उठाते वे नजर आएं बात करें हम अगनी वीर की बात करें किसानों की नीट परिशा की आप भी संसरत के पटल पर कल अपना पहला भाशन देंगे अपनी बात रखेंगे क्या तैयारी है क्या प्रिप्रेशन है किन मुद्दो को आप उठाने वाले हैं इस पार ये को सब तो पहला था सी क्योंकि पंजाब तो चुणके आया तब पंजाब दी गल करांगे आज इडी क्योंकि राश्टर पती जी दे पाशन ते बैस होनी या डिबेट होना है नती पेज़ां दे विच एक बार भी पंजाब दा जिकर आप जी ने असी पसंट करवाणियां इस देश नों अजाद करवाशन देली दिती या पहले और जदूबाद है दों पूरे देश बदाईयां बंड Вас जारी था सी लढडोंभलन दोंब दोंबने जारे सожно सी लखा पंजाबी साड़ेv शीद होए जड़े और रे गई जद स क्योंकि पंजाब भी वंड़ा गया, सी साधा काल्चर ओथे रहेगे, साधे गुरुकार ओथे रहेगे, स्टोरिकल बेल्डिंग साधियां ओथे रहेगी या, ते फेर भी पंजाबियां ने कदे सी नी कही, हमेशा इस देश ली करबानियां देती या, ते मैं लगदा है साधी सरकार ने एक करोडर पिया, जड़ा ओदेता है, ते वो सूबे दा पाशंच गलत तक नहीं करनी, जेकर नहीं करना, तो यह मुद्दे नो लेकर भी कई मुद्दे हैं, जिस तरीके से पंजाब में जैसे आपने जिकर किया, शहीर का दर्जा नहीं मिला, लोग एक भा हैं, जो देश सिवा देश प्रिम भावना रखते हैं, शामिल होना चाहते हैं. हैं, क्योंकि साथे हैं, है यारां पंडाच फोजियां दे बतलगे होया, भी आशीध होया, एक एक पंड़ दे कई कई शीध हैं, साथे पंडादे विच्छा, जे तुसी देखो भी एक पासे एक जड़ा पूरी तर्माल एक पका फोजी जवाना एक पासे अगनी वीर, उन नूं समझ नहीं हो दा भी किस तरीक ही ना जड़ा फैसला कीता गया है, मैं समय दा कि डी मौरलाइस करना ला जड़ा कम है, उह कीता है, पर सानू साथे नौजवाना थे, साथे फोजी वीरा थे माना है कि फिर भी उप उसे तरह ड़के जड़ी लड़ाई गया है, उह लड वेले सी जलंदर ही सारे लगा के आया है, सारी पार्टी हो थे, पर कवांतमान जी दे कवाई चे जड़ी है, वो लगी होई है, तरड़ा तर जड़ी है जड़ी है, वो हो रही है, ते इसे इमीद कार दे हैं भी जड़े जलंदर दे लोक ने, क्योंकि महिंदर पाक ते अफ्तावी बसूल दे जड़े है, वो रही है, सो उद्दा दे लोकां तो लोकां दा खड़ा जड़ा जड़ा चोट रहे हैं, लोग खोशने ते महिंदर पाक जी रहे, शरीफ आदमी है, उन्होंने चुनने के, एक सवाल मेरा की सिमरन, जिसी मान जिस तरीके से आप संगर लड़ा पिछली बार वो जीत के आए थे, ठीक उसी पकार अमरित पाल भी जीत के आए हैं, और तमाम लोग मांग कर रहे हैं कि उनको भी पार्लिमेंट के पटल पर आकर शपत लेने का अधिकार उतना ही बनता है, इतना किसी अन्य सांसत को बनता है, चुकि जनता जनारदन उनको चुनकर भेजा है, क्या कहेंगे, अमरित पाल को भी पार्लिमेंट आना चाहिए, उन्हें यदिकार मिलना चाहिए कि वो संसत की पटल पर शपत लें, जिस तरह किसे तमाम जीते हुए संसत शपत लेते हैं, देखो, क्योंकि लोकां दा जेड़ा फैसल है, आसे हो दा सतकार कर दे हैं, ते बाकी सारा कुछ जिड़ा कनून मताबक होना है, ते कनून मताबक की जिड़े अमरतपाल जी है, उन्हें ने जिड़ी सौं है, वो भी जिड़ी आना ले समेच चकनी है, ते असी कनून दी सारे अधी न, कनून दी सारे बज्जी होया, ते कनून मताबक कौन नाले समेच मैं समझ दां कि जड़ा फैसला हुए होगा दिन्यां से बात्चित करने के लिए आप समझ रहे थे समझ रूर से आम आधी पार्टी के सांसद गुनमीत है कुछ जोने तमाम मुद्धे पर निउस जेटींग के साथ खास बात्चित की निदिली से कर्मेन मुन के साथ मैं रवे मिश्रा निउस जेटींग